Hey guys, welcome back to another video of AKG। भाई साहब आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। रोनाल्डो के बारे में बात करने वाले हैं, साथ ही साथ नेमार का क्या सिनेरियो चल रहा है और बार्सिलोना ने क्या लीवर जो है वो एक्टिवेट कर दिया है। खैर आज की वीडियो चालू करने से पहले भाई मेरे मुंह में छाला हो रखा है भाई, और वो तो था ही, आज मैं खाना खाते समय अपनी जीभ भी काट लिया भाई, सोने पे सुहागा। तो भाई अब जो है वो मेरे को बोलने में बहुत तकलीफ़ हो रही है, तो कुछ मैंने प्रोनाउंसिएशन अल्टा फुल्टा कर देना है, तो भाई उसको तुम लोग सह लेना भाई। आज की वीडियो में माफ़ी उस चीज़ के लिए। बाकी भाई कमेंट ऑफ the day पे आ जाते हैं, और कमेंट ऑफ the day बहुत प्यारा सा आया है हमारे एक भाई के द्वारा। भाई का नाम तो मैं स्पेल नहीं कर पाऊंगा भाई, लेकिन भाई कह रहे हैं कि उन्होंने जो पहली वीडियो हमारे चैनल पे देखी थी वो रिगार्डिंग सुपर लीग थी, और उसके बाद से ये हमारे चैनल को डेली जो है वो फॉलो करते हुए आ रहे हैं। और उन्होंने जो है वो हमारे ट्विच वाले दिनों को भी देखा है, जब हम लोग ट्विच में स्ट्रीम करते थे लाइव फुटबॉल मैच वगैरह। तो भाई कह रहे हैं कि आपकी जो है वो कंसिस्टेंसी से और आपके काम काज करने के नए तरीके से अब जो है वो AKG bro जो चैनल है वो 100K तक पहुंच जाएगा मोस्ट प्रोबेबली। और भाई कह रहे हैं कि the daily news has become a part of my daily routine, the very first video I watch every day after waking up is from this channel. ये दिल छू लिया भाई तुमने। और मैं जान रहा हूँ मेरे बहुत सारे भाई लोग हैं जो बहुत पहले से सब्सक्राइब करके रखे हैं, बहुत सारे भाई लोगों का मेरा वीडियो पहला वीडियो रहता है दिन का, तो thank you दोस्तों मेरे को अपने दिन का पार्ट बनाने के लिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। और बाकी हाँ यार 100K करेंगे भाई बहुत जल्दी। आप लोग बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हो, आप लोग बहुत ज़्यादा वीडियो को लाइक करते हो, आप लोग बहुत प्यार दिखाते हो, तो यार उस चीज़ के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गोल है हमारा 100K, come on guys कर दो। अगले कमेंट पे आ जाते हैं, और वो है हमारा AJDSSJS, <laughs> पता नहीं भाई एक अजीबो गरीब है नाम इनका, लेकिन ठीक है भाई यूज़र नेम मतलब नाम तो कुछ प्यारा सा ही होगा, रमेश सुरेश टाइप सा। Till now I have respected Neymar, but अगर अल हिलाल चला गया तो इस बार मेरा दिल रियली टूट जाएगा। ओहो रियली टूट जाएगा भाई का दिल। भाई मेरा दिल तो रियली टूट गया था जब वो बार्सिलोना से PSG गया था। अब वो अल हिलाल जाए या अल नसर जाए मेरे को खासा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हाँ नेमार के कुछ डाई हार्ट फैंस जो 31 ईयर ओल्ड नेमार को जाते हुए देखेंगे ऑब्वियसली उनका दिल तो टूटेगा। अब अगला कमेंट हमारा शेडो ओरिजिन भाई की तरफ से, लेकिन ये कमेंट जो है वो लिंक हो रहा है हमारे एक जो है वो टॉपिक से, तो उसको अपन तभी कवर करेंगे। बाकी बिगिन करते हैं वीडियो को।
फुटबॉल की खबर एक जी के साथ।
सबसे पहली खबर हैरी मगवायर के बारे में। मैंने आप लोगों को कल सुबह ही 7:30 बजे ये बता दिया था कि Harry Maguire to West Ham United होने वाला है दोस्तों। और वो वीडियो तो मैं रात को शूट करता हूँ, तो रात ही से लाइक मेरे को ऐसा खबर था कि ये हो जाएगा, और आप लोगों को 7:30 बजे सुबह बता दिया। ऑफिशियल खबरें शाम को आई हैं, तो आप लोगों को AKG भाई देख रहे हो सुबह ही बता देते हैं क्या होने वाला है फुटबॉल की दुनिया में। तो भाई वही हुआ जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, 30 मिलियन में जो है वो डील होने वाली है between West Ham and Manchester United. And अब बस ऑफिशियल पेपर वर्क्स रह गए, एंड बहुत ही लेस लाइकली है कि अब ये डील जो है वो फॉल होगा।
It's most probably gonna be happening very soon. Harry Maguire to भाई साहब वेस्ट हैम यूनाइटेड होने वाला है। सो मैंने आप लोगों को सुबह 7:30 बता दिया था और आप लोगों को 7:30 बजे सुबह पता चला, बाकी दुनिया को शाम को पता चला। तो जो AKG की वीडियो देखेगा वो दुनिया से 6-7 घंटे आगे रहेगा। <laughs> एनीवेज अगली खबर पे आ जाते हैं और वो है भाई रोनाल्डो की जो है वो गजब की victory in Saudi Arab club championship cup. अब देखो मैं इतना बड़ा नाम तो बोल नहीं पाऊंगा भाई, मेरे मुंह का हालत ख़राब है, तो मैं अरब चैम्पियनशिप कप ही बोलता हूँ, ठीक है। अब देखो भाई अरब चैम्पियनशिप कप में जो है वो al-Nassr का आज एक गेम था और वो गेम जो है वो सेमीफाइनल था। That means obviously final में पहुंचने के लिए आपको गोल्स मारने पड़ेंगे, बट वो गेम में कुछ ऐसा खास हो नहीं रहा था। They were trying very hard, but भाई अपोनेंट भी जो है वो तगड़ा डिफेंस लेके आई थी। But obviously at the end जो आप सोच रहे हो वही हुआ। <laughs> रोनाल्डो भाई साहब की टीम को जो है वो मिल गया एक पेनाल्टी। ना, do not get me wrong यार, पेनाल्टी मिलना और पेनाल्टी स्कोर करना it's not a bad thing भाई, वो रूल है, मिलेगा और उसको स्कोर कर देना मेरे हिसाब से बहुत ही टफ काम होता है। और उस टफ काम को करने के लिए Ronaldo is the best player, best penalty taker ever in the world is Cristiano Ronaldo भाई। So Cristiano Ronaldo obviously converted that penalty and उस पेनाल्टी के साथ एक गोल मार के उन्होंने जो है वो अपनी टीम को पहली बार जो है वो फाइनल में पहुंचाया है सऊदी अरब कप के। अब भाई साहब यहाँ पे ना रोनाल्डो का ये पेनाल्टी इतना बड़ा मायने नहीं रखता है। The thing is that Ronaldo has started 4 games Saudi Arabia में जा करके, फ्रेंडलीज यहाँ पे जो है वो यूरोपियन टीम्स के खिलाफ खेले, बट वहाँ पे कुछ ऐसा समझ में नहीं आया। बट सऊदी अरेबिया में जा करके he has started 4 games and चारों गेम में उसने एक एक गोल मारा है, यानी 4 games and 4 goals for Cristiano Ronaldo. That means आपकी नज़र बनी रहनी चाहिए सऊदी प्रो लीग में। Now that Al Nassr have improved अपनी टीम को जो है वो ट्रांसफर से, plus obviously there are other teams as well जो इंप्रूव हो गई है, इतिहाक हो गई है ना, अल अहली हो गई। So all the teams have improved in Saudi Arabia. That means the competition is gonna be really very tough for Cristiano Ronaldo and उस कंपटीशन में will Cristiano Ronaldo be the भाई साहब मेन गाय और नॉट, ये तो देखने वाली बात होगी। तो मज़ा आएगा सऊदी अरेबिया देखने में। प्लस सबसे बड़ी बात एक ये है कि आज उनको मैन ऑफ the match भी मिला। सो अब अगला स्टेज है भैया फाइनल, और फाइनल में क्या al-Nassr जो है वो ट्रॉफी उठाएगी कि नहीं उठाएगी, और पहला ट्रॉफी होगा सऊदी अरेबिया में क्रिस्टियानो रोनाल्डो का। तो Ronaldo fans will be really very happy. अगली खबर पे आ जाते हैं और वो है भाई साहब Neymar and many players of PSG having a भाई साहब split with the board and the coaching staff as well. अब ये क्या कहानी मैं आपको बता दे रहा हूँ। The thing is Luis Enrique wants his team to be really very well and एकदम सॉर्टेड, ठीक है। He does not want एक ऐसा, देखो क्या होता है ना फुटबॉल में कि जब कोई पुराना मैनेजर हटता है और नया मैनेजर आता है, so there are 2 types of manager. एक मैनेजर रहता है जो थोड़ा सा बंधा रहता है फाइनेंशियल प्रॉब्लम से और कुछ कुछ मतलब ऐसा ना कि बड़े बड़े प्लेयर खरीद लिया यार पुराने मैनेजर, तो अब नए मैनेजर को जो है ना उन बड़े प्लेयर्स को भी डील करना पड़ेगा। And these are not the players जो ये मैनेजर शायद चाह रहा होगा अपनी टीम में। लाइक फॉर एग्जाम्पल आप मैनचेस्टर यूनाइटेड का कह सकते हो, मैनचेस्टर यूनाइटेड में हमेशा यही होता था, जोसे मरीनो के प्लेयर्स को काम चलाना पड़ा, ओले गन्नार सोल्शायर को काम चलाना पड़ा जोसे मरीनो के प्लेयर्स के साथ। फिर वो एक नया मैनेजर, इंटरिम मैनेजर आया था, चश्मा वाला, मैं नाम भूल गया हूँ, उसको काम चलाना पड़ा ओले गन्नार सोल्शायर के जो है वो प्लेयर्स के साथ।
फिर उनके जो है वो भाई साहब रेसिड्यू प्लेयर्स के साथ एरिक टेन हैग को काम चलाना पड़ गया। अब एरिक टेन हैग ने फिर जो है वो कुछ स्टेप्स लिए और कुछ कुछ प्लेयर्स को उसने बेचा, और अभी भी देखो बेच ही रहा है, हैरी मगवायर जैसे अभी सेल हुआ है। सो PSG में भी कहानी यही थी, कुछ कुछ पुराने पुराने मैनेजर्स के उनाई एमरी के समय के प्लेयर्स अभी तक हैं PSG में, कुछ कुछ जैसे वराटी वगैरह है। सो अब इतने सारे मैनेजर चेंज हो गए हैं, उनाई एमरी के बाद भाई नया मैनेजर आया, उसके बाद नया मैनेजर आया, फिर पोचेटिनो आया, फिर ये आया। तो इतने सारे मैनेजर चेंज होने के बाद अब Luis Enrique को क्या पता भाई वो पुराने प्लेयर्स नहीं चाहिए, शायद Luis Enrique को नेमार नहीं चाहिए, वराटी नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात ना, Luis Enrique बहुत डिसिप्लिन्ड आदमी है। अगर आपने उसको वर्ल्ड कप में फॉलो किया होगा तो भाई साइकिल चलाने चला जाता था वर्ल्ड कप के गेम्स को मैनेज करते करते। तो he wants only those player in his team जो अपने आप को फिजिकली फिट रखना पसंद करते हैं और अपने आप को प्रूव करवाना चाहते हैं टीम में। और इसी के चलते आप कह सकते हो कि PSG वालों ने ना एक वो मैंने आपको बताया था ना, एक ऐसी टीम बना करके रखी है, लॉफ्ट वाली रेसिड्यू वाली टीम जो खुद में ट्रेन करते रहती है और उसमें एम्बाप्पे भी है। अब आज जो है वो लुइस कैम्पोस और Luis Enrique लोगों का मीटिंग वगैरह हुआ, जहाँ पे उन्होंने मार्को वेराटी, नेमार, एटीके, बर्नाट और रनाटो सेंचेस को सबको बता दिया, इन प्लेयर्स को, कि we are not counting on you guys, so you guys figure a way, figure a club जहाँ पे आप जो है वो ट्रांसफ़र लेकर के जा सकते हैं। And these all players did not even take a part in Ligue 1 की फोटो शूट वगैरह, और किलियन एम्बाप्पे भी जो है वो इसमें शूट में वक्त नहीं ले पाया, और किलियन एम्बाप्पे को तो अलग ही लफड़ा चल रहा है विद the club. सो ये कहानी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, that the manager himself went and told कि भाई Neymar, Verratti, Ekitike, Bernat and Sanchez, I do not count on you guys, आप अपना रास्ता भैया देख लें। And the reports are saying कि भाई Luis Enrique और नेमार की relationships are not that good जैसे 2014-13 में हुआ करते थे जब Luis Enrique Barcelona मैनेज कर रहा था। सो इनका कहना यह है कि जैसा मैंने आपको बताया, Luis Enrique वांट्स कि भाई प्लेयर अपना ख्याल खुद रखे, and now Neymar has been ऐसे getting injured frequently, also he is 31 year old, और इस उम्र में इंजरी आप अगर सस्टेन कर रहे हो तो that will obviously pay a huge toll on the club finances as well as on the players का career as well and the club का career as well. So Luis Enrique does not want as a problematic player in his team. इसी के चलते there are some reports suggesting that Neymar might leave PSG, and अब जो है वो खबरें बहुत ही ज़्यादा तुल पकड़ रही हैं कि in the end weeks of transfer window you might see Neymar leaving PSG. Now where will he go? Nobody knows, even Fabrizio does not know. And मेरे ख्याल से at this moment of time even Neymar might not be knowing कि वो उसका अगला क्लब क्या होने वाला है। अब वो उसका एजेंट पिनी ज़हावी और भाई साहब सब लोग मिलजुल के जो है वो सोचेंगे कि भैया क्या करना है। सो अब देखो, will he be going to Saudi, will he be going to Premier League, will he be going to MLS, we really don't know. अब आ जाते हैं अगली खबर से, लास्ट खबर आज की वीडियो की, और वो है बार्सिलोना ने जो है वो एक नया लीवर एक्टिवेट किया है। अब कह सकते हो कि ये एक पुराने लीवर को ही रीएक्टिवेट किया है, because Barcelona ने एक वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था, बहुत पहले ही वीडियो बनाया था मैं, कि बार्सिलोना ने अपने 49% जो है वो बारसा स्टूडियोज़ को बेच दिया है। नाउ जो वो 49% ऑफ बारसा स्टूडियोज़ को बेची थी ना बार्सिलोना, वो बेची थी ऑर्फस मीडिया और socios.com लोगों को।
तो इन दो कंपनी को जो है वो बार्सिलोना अपना 49% ऑफ बार्सा स्टूडियोज बेची थी। Now Barcelona को शायद एक बेटर डील मिला और वो डील दी गई माउंटेन नागाजा करके कोई एक मैक्सिकन कंपनी है उसके द्वारा। सो माउंटेन नागाजा जो कंपनी है उसने जो है वो बार्सिलोना को ये ऑफर दिया कि we will be giving you 180 million in order to buy your 49% of Barca Studios. But Barcelona ने तो बोला कि यार 49% तो हमने ऑलरेडी बेच रखा है। So they prepared an agreement with the existing holders, यानी पुरानी कंपनियां जिनको बार्सिलोना बेची थी, ऑर्फस मीडिया और सोशियस.com को ये बोला कि देखो guys, are you willing to give us back ये 49% का शेयर। तो उन लोग बोले कि अगर आप हमको जितना पैसा हमने लगाया है उसके ऊपर 5-10 मिलियन दे दोगे तो हम दे देंगे आपको वापस। तो बार्सिलोना बोली चलो ठीक है, 180 मिलियन हम जो है वो लेते हैं माउंटेन नकासा से, और इस 180 मिलियन में जितना भी पैसा अभी ये जो एग्जिस्टिंग होल्डर है 49% के, इनको देने के बाद जो बचेगा वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। So as per reports Barcelona जो है वो वापस से बेचने वाली है अपने 49% of Barca Studios to a new company, and उस न्यू कंपनी से पैसे लेकर के जितना जो है वो पुराने ओनर्स को पैसे देना था वो दे करके बकाया राशि अपने पास रखेगी। So as per reports 180 million will be received by FC Barcelona, और उस 180 मिलियन में 150 million will be given to Orpheus Media and Socios.com, और जो बचा 30 मिलियन है वो बार्सिलोना अपने पास रखने वाली है। और ये जो है पूरा पैसा आने वाला है ट्रांसफर विंडो के ख़त्म होने से कुछ दिन पहले। That means ये 30 मिलियन जो है वो काउंट होगा FPP में भी। Now with this selling of Barca Studios once again, मतलब रीसेलिंग आप कह सकते हैं ऑफ बार्सा स्टूडियोज, और ये पैसे आकर के FFP में जुड़ने से जो प्रॉब्लम हमारे भाई को कमेंट सेक्शन वाले लग रही थी, शेडो ओरिजिन भाई जो कह रहे थे कि न्यूज़ सर्कुलेट हो रहा है कि कोई प्लेयर्स को रजिस्टर अपन नहीं कर पा रहे हैं, प्लस गुंडोगान और इनिगो मार्टिनेज भी है, और ऐसा पता चला है कि गुंडोगान में एक क्लॉज है कि अगर 4 दिन के अंदर वो रजिस्टर नहीं होता है तो वो क्लब को छोड़ करके फ्री ट्रांसफर में जा सकता है विद अ फुल ईयर की सैलरी। तो इसमें क्या कहना है, और साइनिंग करना चाहिए या फिर प्लेयर्स को रजिस्टर करना चाहिए? By the way love your videos, thank you मेरे भाई। सो मैं आपको बता दूं ये सेम क्लॉज पिछले सीजन भी रखा गया था कुंडे, क्रिश्चियनसन और एक आध दो प्लेयर्स और के साथ, कि अगर हम तुमको कैसीए के साथ भी, कि अगर हम तुमको रजिस्टर नहीं कर पाएंगे बिफोर the season starts तो तुम भी फ्री ट्रांसफर में जा सकते हो। At the end Barcelona was able to भाई साहब register these players because obviously भाई they plan a lot before signing the players. Like Barcelona के फाइनेंसेस वाले बेवकूफ़ नहीं है, वो पहले से ऑलरेडी प्लान करके रखते हैं कि हाँ ऐसा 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 अपन करेंगे, they do not take risk. So यहाँ पे भी आप देखो ये होने के बाद जो है वो ऑब्वियसली गुंडोगान और सभी प्लेयर्स जो है वो रजिस्टर हो जाएंगे। And with the selling of Kessie as well, आज कैसी का भी कंफर्म हो गया, अल समथिंग जा रहा है वो भी सऊदी अरेबिया में 12.5 मिलियन के साथ, तो वो भी FFP में काउंट होगा। सो ये भी सेलिंग के बाद और जो है वो FFP add होने वाला है। That means there will be no problem in order to register our new players Gundogan, Inigo Martinez या कोई भी अलग आ जाए। प्लस ऐसी खबरें भी हैं कि विक्टर रोक का भी अब चल रहा है, सिंस that FFP में जो है वो जगह बची हुई है, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है दोस्तों। No player will leave FC Barcelona, पिछले season type everybody will be staying and सब प्लेयर्स को जो है बार्सिलोना रजिस्टर कर लेगी।
And the biggest thing is that अगर लियो मेसी अभी तक रुके रहते, like you can see right है ना, अभी तक ला लीगा चालू नहीं हुआ है, सो अगर लियो मेसी अभी तक रुके रहते तो most probably with all these departures and ये जो अभी बार्सिलोना ने एक्टिवेट किया नया लेवर कह सकते हो तुम लोग, लियो मेसी को भी जो है वो बार्सिलोना रजिस्टर कर सकती थी। लेकिन obviously Leo Messi wanted to play ज़्यादा जल्दी, वो इतना वेट नहीं करना चाह रहे थे, which is obviously ऐसा कुछ बुरा नहीं है उसमें, वो बंदा अपने बारे में ही सोचेगा भाई, इस लेवल पे आ चुका है वो अपने करियर में, वो फालतू का 10 चीज़ों के बारे में सोचे, he is enjoying his life over there, no problem at all, no grudges. But हाँ, अगर लियो मेसी रुकते तो शायद रजिस्टर कर पाती FC Barcelona. चलिए मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे बहुत जल्द अगली वीडियो में। दिल दी नेक्स्ट वीडियो में। Take care, peace, जय हिंद, वंदे मातरम।
का डीएनए भरा है खून में, फुटबॉल की नॉलेज दिमाग में, चैनल भरा ये जुनून से। फुटबॉल की खबर AKG के साथ, फुटबॉल की खबर AKG के साथ, फुटबॉल की खबर AKG के साथ, फुटबॉल की खबर AKG के साथ।